चेप्टर 13, एक्सराइब 13.2, क्लास 9 इस्टुरेंट, सी दा कोर्टन नॉमबर 6, कर्ब सर्पेस एरिया और राइड सर्कुलर सिरेंडर इस 4.4 मीटर स्क्वार, इस रेडियस आप बेस आप दा सिरेंडर इस 0.7 मीटर, फाइंड दा हाइट, आपको हाइट याबर फाइंड करनी स्टुरेंड, वाइदा भी आपको कोस्टन में गिवन है, रेडियस आपको 0.7 मीटर आपको गिवन है, ठीक है, और आपको कर्ब सर्पेस एरिया आपको गिवन है, सिलेंडर का 4.4 मीटर स्क्वार, ठीक है न, तो देखिए, as we know that, स्टुरेंड कर्ब सर्पेस एरिया और सिलेंडर के इकल टू टू पाइड आरेच, ओके, तो टू पाइड आरेच, इकल टू आपको गिवन है, तो पूट दा वैलू, 22 अपान 7, आर इस दा 0.7, एन फाइंड है, एर एच, 4.4, ओके, तो इस जो शेवन है, आपको यहां जाएगा इसके, मल्टिप्लाइ में, 2 इंटू 22 इंटू 0.7, इंटू H उकल टू 4.4 इंटू 7, ओके, तो H उकल टू 4.4 इंटू 7, अपान 2 इंटू 22 इंटू 0.7 आपका आजाता है, ठीके न, आप पॉइंट टाइंग उपर 10 हो जाएगा, ठीके, यह 7, 7 कैंसिल हो गया आपका, इसका यहां से पॉइंट आपने है, तो यहां भी 10 आजा, 10 10 कैंसिल हो जाता है, फिर आपका यहां से 22 तू टू जा, 44 और 2 से 2 कैंसिल हो गया, H उकल टू आपका 1 मीटर आजाता है, ठीके इस्टूएंट, यह आपका कोशन था, ठीके, कोशन नमबर 6 इस्टूएंट, ठीके,